iOTA Classes.
Hello dear students, तो स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल iOTA Classes में। डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 20 करने वाले हैं RS Aggarwal chapter number 13 Geometrical Construction RS Aggarwal की बुक से। तो देख लो इसमें क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, और इससे पहले के सारे के सारे क्वेश्चंस और हर एक एग्जांपल वो सब मैंने सॉल्व करवा रखा है। अगर आपको किसी क्वेश्चन का सॉल्यूशन चाहिए या नहीं जान रहे हो तो आप मेरे चैनल के Playlist में जाओ, Geometrical Construction Class 9 के नाम से आपको एक Playlist मिल जाएगा, वहाँ पर आपको हर एक क्वेश्चन का वीडियो लेक्चर मिल जाएगा। और नहीं तो मैं उसका जो लिंक है उस, उसका Playlist का वो मैं अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, तो वहाँ भी आपको मिल, लिंक मिल जाएगा। और, अ, एंड स्क्रीन पे भी डाल दूँगा, वहाँ भी मिल जाएगा। और अगर फिर भी नहीं मिलता है तो आप Geometrical Construction Class 9 के नाम से लिख करके Geometrical Construction Class 9 by iOTA Classes ये लिख के सर्च मारोगे तो आपको जो है वो पूरा का पूरा Playlist भी मिल जाएगा। तो आइए डियर स्टूडेंट देखेंगे इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है हमें। बोल रहा है क्या कि कंस्ट्रक्ट अ right triangle, हमें एक right triangle बनाना है, ट्रायंगल दो बार लिखा गया है। तो construct a right triangle whose one side is 3.5 centimetre, जिसका एक साइड क्या बोला गया है कि एक साइड 3.5 सेंटीमीटर है एंड और क्या बोला कि the sum of the other side and hypotenuse, बोला कि जो दूसरा साइड है वो साइड और hypotenuse दोनों का जो सम है वो हमें दे दिया है 5.5 सेंटीमीटर। तो बोला कि बताइए, तो मतलब वो ट्रायंगल हमें बना के दिखाइए। तो आइए हम लोग वो ट्रायंगल बनाते हैं। जस्टिफिकेशन तो अभी इसमें क्वेश्चन में नहीं कहा गया है, मगर फिर भी मैं आपको जस्टिफाई करके भी दिखा दूंगा, ईजी ही है। जैसे कि पहले हम लोगों ने कर रखा है वैसे ही इसका भी जस्टिफिकेशन होगा। तो आइए सबसे पहले तो हम लोग एक काम करते हैं, एक ट्रायंगल पहले बना लेते हैं। तो सबसे पहले हमें बोला कि एक साइड लेना है 3.5 सेंटीमीटर। तो चलिए, तो 3.5 सेंटीमीटर का मैं एक साइड ले लेता हूँ। तो ये वो साइड हो गया हमारा 3.5 सेंटीमीटर। तो ये रहा 3.5 का पॉइंट यहाँ से यहाँ तक, तो ये हो गया हमारा 3.5 सेंटीमीटर का एक साइड। चलिए, तो इसका नाम मर्जी आपकी कुछ भी रख सकते हो। तो चलो मैं इसका नाम ए और इसका नाम मैं बी डाल देता हूँ। तो ए बी का जो लेंथ है वो कितना हो गया हमारा 3.5 सेंटीमीटर हो गया, तो 3.5 सेंटीमीटर। अब क्या करेंगे कि हम लोग, क्योंकि बोला गया है ना हमें कि एक एंगल जो है हमारा, क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल तो कोई एक एंगल 90 डिग्री होगा, तो चलो मैं एक एंगल को 90 डिग्री बनाता हूँ। तो मैं एंगल बी से जो है पॉइंट बी से मैं एक राइट एंगल ट्रायंगल के लिए मैं खींचता हूँ। तो एक क्या करेंगे कि एक आर्क ले लेंगे, है ना, हमें मालूम है कि बी पर रख करके कम, कंपास को कहीं भी फिक्स करके एक आर्क लेना है। तो ये ले लिया हम लोगों ने एक आर्क। आर्क लेने के बाद अब क्या करेंगे कि इस पॉइंट पर रखेंगे और पहला कट जो है हमारा 60 होता है, देन दूसरा कट हो जाएगा हमारा 120, दिस इज़ 120 एंड इसी को ऊपर हम लोग एक आर्क ले लेंगे और 120 पर रख करके उसको कट ले लेंगे। तो 120 पर रखा और एक कट हम लोग यहाँ ले लेंगे, ले लिया। अब उसके बाद जो है हम लोग, क्योंकि हमें बोला गया है कि जो सम है हमारा hypotenuse का और दूसरे साइड का सम जो है वो 5.5 सेंटीमीटर है, तो हम लोग बी पॉइंट से है ना इस पॉइंट को मिलाते हुए, देखो मैं अभी रेड पेन का यूज़ कर रहा हूँ, यानी कि आपको हल्के हाथों से काम करना है, है ना। तो इस बी पॉइंट से, अ, जो है वहाँ पर रख करके, मैंने आपको पहले ही बता रखा है जहाँ पे मैं रेड पेन का यूज़ करता हूँ वहाँ पर हल्के हाथों से यूज़ करना है, जहाँ पर मैं ब्लू पेन का यूज़ करूँगा वहाँ पर आपको डार्क लाइन करना है, वो आपका मेन लाइन होगा। तो चलिए ये बी पॉइंट पर रख करके मैंने ये पॉइंट लिया, इस पॉइंट को लेते हुए ये हमारा 5.5 है, तो ये जो है ये साइड हम लोगों ने खींच लिया, ये साइड हमारा आ गया, ठीक है। चलिए अब क्या करेंगे, आने के बाद ये एंगल जो है हमारा 90 डिग्री होगा, यहाँ पर जो है ये 90 डिग्री होगा, है ना, ये तो हमारा 90 डिग्री हो गया। चलिए अब हमें बोला कि ये टोटल लेंथ हमारा कितना है, 5.5 है, तो हम लोग इस पॉइंट को, इस वाले पॉइंट को डी मान लेते हैं। चलिए इसको मैंने डी मान लिया। अब क्या करेंगे कि ए से डी को हम लोग ज्वाइन कर लेंगे। इसको भी हल्के हाथों से करना है, इसलिए मैं रेड पेन का यूज़ कर रहा हूँ। तो अब जो है इसको ज्वाइन कर लेना, तो ये मैंने ज्वाइन कर लिया, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक को रख करके मैं ज्वाइन कर रहा हूँ, तो ये ज्वाइन कर लिया। उसके बाद अब क्या हो जाएगा हमारा, तो एडी का जो है हम लोग perpendicular bisector लेंगे। perpendicular bisector लेने के लिए क्या करेंगे, हमें मालूम है कि मोर देन हाफ लेकर के एक आर्क लेते हैं दिस साइड, ये साइड हम लोग लेंगे एक आर्क, देन जो है नेक्स्ट आर्क लेंगे हम लोग इस साइड, इस तरफ लेंगे एक आर्क ले लिया इधर। देन उसके बाद डी पॉइंट पर रख करके, जो पॉइंट डी है हमारा, रख करके इस आर्क को कट कर लेंगे। ये आर्क यहाँ कट कर गया और इस आर्क को भी कट कर लेंगे, ये आर्क हमारा यहाँ कट कर गया। तो दो कट हमें मिल चुका है, मिल गया है, एक कट यहाँ मिला, एक कट हमें यहाँ मिला। बस इन दोनों कट को ज्वाइन करेंगे और हमारा जो है वो पॉइंट हमें मिल जाएगा। तो देख लो ये पॉइंट हमें मिल जाएगा, एक पॉइंट ये है हमारा और एक पॉइंट ये है। दोनों पॉइंट को मैं पहले डार्क कर लेता हूँ ताकि गड़बड़ी ना हो। डार्क करने के बाद अब जो है यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, perpendicular bisector जो है हमें मालूम है, मैंने बताया था perpendicular bisector आपको कि डॉटेड में खींचना है, है ना, डॉटेड लाइन से जो है perpendicular bisector मैं खींच रहा हूँ। चलिए तो ये जो पॉइंट हमें यहाँ मिला इस पर, यानी कि बी डी पर जो हमें ये जो पॉइंट मिला है, यही पॉइंट हमारा जो है सी आ गया। तो ट्रायंगल हमारा यहाँ से बन जाएगा। तो ये ट्रायंगल हमारा बन के तैयार है अब कि ये हो गया बी सी, ये पॉइंट हो गया हमारा सी, एंड इसके बाद हम लोग सी से ए को मिला देंगे, तो ये हो गया हमारा सी से ए तक का लाइन। तो ये हमें ये मिल गया, ए सी भी मिल गया। तो ये सारा का सारा जो है हमें लेंथ मिल चुका है। अब अगर इसको जस्टिफाई करने के लिए भी आएगा तो आप जस्टिफाई कर सकते हो इजी वे में। तो यहाँ पर हमारा 90 डिग्री हो चुका है। अगर आपको जस्टिफाई करना होगा तो जस्टिफाई भी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं चाहूँ, मैं लिख देता हूँ कि जस्टिफिकेशन जस्ट, या फिर पहले तो मैं वेरीफाई कर देता हूँ, वेरीफिकेशन लेता हूँ, वेरीफिकेशन। तो वेरीफिकेशन देख लो डियर स्टूडेंट्स, क्योंकि हमारा ये जो पूरा लेंथ था, यानी कि बी से लेकर डी तक का जो लेंथ था, ये लेंथ हमारा, ये जो लेंथ था, मैं एक काम करता हूँ, इसका जो, जो ये है ना वो मैं मेंशन करता हूँ, लेंथ जो है वो मैं मेंशन करता हूँ। तो उसको मेंशन करने के लिए आप क्या करना, एक लाइन ऐसे खींचना और यहाँ से रख करके है ना एक लाइन यूँ खींचना। खींचने के बाद क्या करोगे कि इन दोनों को आप यहाँ से स्ट्रेट लाइन जो है एकदम बिल्कुल खींच लेना। ये आपने एक स्ट्रेट लाइन इस तरह से खींच लेना जैसे मैंने खींचा है, और यहाँ पर एरो दे देना। इसका मतलब ये हुआ कि जो बी डी हम लोगों ने बनाया ना, उस बी डी को जो है हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे मेंशन कर रहे हैं। तो ये बी डी का जो लेंथ हमारा कितना है था हमारा बी डी का, तो ये 5.5 था, तो ये हो गया हमारा 5.5 सेंटीमीटर। तो ये हो गया हमारा बी डी का लेंथ, पूरा टोटल लेंथ हमारा 5.5 सेंटीमीटर था, जो कि हम लोगों ने यहाँ लिख दिया है। अब जो है आ, ये लेंथ हम लोग देख लेते हैं कि ये बी सी और प्लस ए सी, ये इन दोनों को जोड़ेंगे ना तो 5.5 आएगा। तो देखते हैं बी सी का लेंथ कितना आ रहा है। तो देखो मैं कम, मैं आपको स्केल से मेज़र करके दिखाता हूँ। तो बी सी का जो लेंथ है ये हमारा आ रहा है 1.5, बी सी हमारा 1.5 आ रहा है, तो ये कितना आ रहा है ए सी वो भी देख लेते हैं। ए सी हमारा फिर तो आना चाहिए कि 4 आना चाहिए ना हमारा, देखते हैं कि 4 आ रहा है, यस ए सी जो है हमारा एग्जैक्ट 4 आ रहा है। तो ये हो गया हमारा 4 सेंटीमीटर, ये हमें 4 सेंटीमीटर आ रहा है और ये हमारा 1.5 सेंटीमीटर आ रहा है। चलिए तो अब हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पर मैं, अ, वेरिफिकेशन में मैं लिख देता हूँ वाला बात कि बी डी जो है हमारा, बी डी इक्वल टू कितना आ रहा था हमारा, ये बी डी इक्वल टू है ना हमारा बी डी, वेरिफिकेशन में मैं लिख दे रहा हूँ कि B D is equal to था हमारा 5.5 सेंटीमीटर। अब बी डी को मैं लिख सकता हूँ कि B C plus C D, तो ये हो गया हमारा B C plus B C plus C D, C D is equal to कितना हो गया हमारा 5.5 सेंटीमीटर। और सी डी की जगह पर मैं ए सी कर देता हूँ, तो ये हो गया मेरा क्या, बी सी को बी सी रहने दो प्लस सी डी की जगह पर मैं ए सी करता हूँ, तो ये हो गया A C is equal to क्या हो जाएगा हमारा कि 5.5 सेंटीमीटर। ये ऐसा क्यों हुआ ये भी मैं बताता हूँ आपको, ठीक है। यहाँ पर आ, ये हमारा Justification था। अब जस्टि अब देखो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा कि इस पॉइंट को लेना आप ई और इन, इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर देना है कि सी ई डी को एंड सी ई ए को आप कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर देना। कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दोगे तो ये वाला साइड इज इक्वल टू ये वाला साइड हो जाएगा हमारा, उसके जो है आपका ये काम कंप्लीट हो जाएगा। हो गया है क्वेश्चन हमारा डन। तो कैसा लगा हमारे क्वेश्चन डियर स्टूडेंट्स कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और अगर अच्छा लगा है तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, और चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कर दें और अपने दोस्तों को भी इसको शेयर करा करें। तो फिर ठीक है डियर स्टूडेंट्स, हम लोग मिलेंगे अपने लास्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर 21 में इसी चैप्टर का। तब तक के लिए बाबा अल्लाह हाफिज़, दुआ में रखें। जय हिंद, जय भारत।